नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं RCN news. आज हम बात करेंगे अभी की बड़ी खबर के बारे में। अभी की बड़ी खबर क्या है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है दैनिक रोजगार समाचार सात जनवरी, यानी कि यह आज की खबर है। आज के समाचार पत्रों में आपसे संबंधित कई खबरें छपी हुई हैं जो आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। जैसे प्रदेश में सुपरवाइजर क्लर्क के तीन हजार पदों पर भर्ती, मंत्रालयों में सीधी भर्ती का प्रस्ताव, पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 2021, सूबे में अस्सी फीसदी शिक्षकों के पद खाली, बिहार दरोगा भर्ती परिणाम सूचना, शिक्षक भर्ती के लिए अभ्यर्थियों ने मांगी भीख, अन्य महत्वपूर्ण खबरें। तो इन सब खबरों के बारे में अगर आपको विस्तार से जानना है, अगर आपको समझना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आप चाहते हैं कि इसी प्रकार की जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। आइए पहली खबर के बारे में जान लेते हैं। पहली खबर है कि सूबे के अस्सी फीसदी उच्च प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों की कमी। इन शिक्षकों की कमी को कैसे पूरा किया जाए, इसके संबंध में सरकार को विचार विमर्श करना चाहिए। यहाँ पर जानकारी जो दी गई है, बताया गया है कि उत्तर प्रदेश में अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम अर्थात आरटीआई 2009 लागू होने के लगभग 10 साल बाद भी परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों की कमी बनी हुई है। प्रदेश सरकार की ओर से शिक्षा मंत्रालय को प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड की बैठक के लिए शैक्षिक सत्र 2019-20 की भेजी गई रिपोर्ट में कहा गया है कि 45,625 उच्च प्राथमिक विद्यालयों में से 80% ऐसे हैं जहां तीनों विषयों जैसे गणित, विज्ञान व सामाजिक विज्ञान, ये तीन ऐसे विषय हैं जिसके शिक्षक नहीं हैं। जबकि यूपी में जुलाई 2011 को लागू आरटीआई के अनुसार प्रत्येक उच्च प्राथमिक विद्यालयों में अनिवार्य रूप से इन तीनों विषयों के शिक्षक होने चाहिए। यहाँ पर बताया गया है कि उनतीस हजार तीन सौ चौंतीस शिक्षकों के बाद नहीं हुई सीधी भर्ती। आपको बता दें कि 2013 में यह भर्ती शुरू हुई थी। सुप्रीम कोर्ट में मामला विचाराधीन है, अभी तक फाइनल डिसीजन नहीं हो पाया है। अब डिसीजन कब होगा, कब भर्ती होगी, इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। और इसी के कारण और इसी विवाद के कारण प्रमोशन भी नहीं हो रहा है। तो आखिरकार यह मामला कब सुलझेगा? क्या सरकार को इसके संबंध में पैरवी नहीं करनी चाहिए? अब यहाँ पर एक महत्वपूर्ण और जानकारी दी गई है कि परिषदीय प्राथमिक स्कूलों के सहायक अध्यापकों का प्रमोशन होना चाहिए। सालों से प्रमोशन नहीं होने के कारण उच्च प्राथमिक स्कूलों में शिक्षक नहीं बचे हैं और आरटीआई मानक के अनुसार पढ़ाई नहीं हो पा रही है, ऐसा दीपक मिश्र का कहना है, जो कि प्रमोशन से वंचित शिक्षक हैं। तो अब सरकार को इस पर निर्णय लेना चाहिए। इस तरह से समाचार पत्रों में भर्ती निकालने से, खबर देने से कुछ नहीं होगा। जब तक सरकार इसके संबंध में विचार विमर्श नहीं करेगी, बड़ी बैठक नहीं बुलाएगी, तब तक इसका कल्याण नहीं हो सकता है। अगली खबर असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती को लेकर है। असिस्टेंट प्रोफेसर शिक्षा शास्त्र काउंसलिंग कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। आप उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की वेबसाइट पर जाकर नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, आज प्रवेश के लिए कट ऑफ जारी, इलाहाबाद विश्वविद्यालय एवं कॉलेजों की ओर से परा स्नातक प्रवेश के लिए कार्यक्रम तय। तो आप सभी इलाहाबाद विश्वविद्यालय की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं और नोटिस को डाउनलोड करें, पूरी जानकारी प्राप्त करें। अगली खबर इलाहाबाद विश्वविद्यालय की है। यूजीसी ने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से मांगा प्रवेश परीक्षा का गायब परिणाम। तो बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है, मैं आपको बता दूं कि इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय के शारीरिक शिक्षा विभाग में सत्र 2019-20 में पीएचडी की चार सीटों पर प्रवेश में धांधली के मामले में अब विश्वविद्यालय अनुदान आयोग अर्थात यूजीसी सख्त हो गया है। यूजीसी ने इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रशासन से 15 दिन के भीतर जवाब मांगा है। वहीं मामले में गठित कमेटी अब तक परिणाम से जुड़े दस्तावेज जुटाने में नाकामयाब हो रही है। तो अब देखना होगा कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय के द्वारा 15 दिनों के अंदर क्या किया जाता है। अगली खबर की बोर्ड परीक्षा और जेईई तिथियों के बीच अटका पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा शेड्यूल। बोर्ड परीक्षा और जेईई के कारण ही पॉलिटेक्निक का शेड्यूल नहीं बन पा रहा है। यहाँ पर लिखा गया है कि पॉलिटेक्निक में दाखिले के लिए होने वाली संयुक्त प्रवेश परीक्षा का शेड्यूल बोर्ड परीक्षाओं और जेईई मेन की तिथियों के बीच फंस गया है। बोर्ड परीक्षा और जेईई कराने के संभावित महीने की तो जानकारी है, लेकिन तय तिथि की जानकारी न होने से संयुक्त प्रवेश परीक्षा का शेड्यूल अभी तक तैयार नहीं हो सका है, जबकि हर साल एक जनवरी से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। तो जब तक कंफर्म तिथि की जानकारी नहीं होगी तब तक पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा का शेड्यूल जारी नहीं होगा। अगली खबर है कि 15 जनवरी से प्री बोर्ड परीक्षा कराने को तैयार नहीं स्कूल। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। आपको बता दें कि यूपी बोर्ड के अधिकांश विद्यालय 15 जनवरी से प्री बोर्ड परीक्षा कराने को तैयार नहीं हैं। ज़्यादातर विद्यालय जनवरी के अंतिम सप्ताह से प्री बोर्ड परीक्षा कराने के समर्थन में हैं, जबकि कुछ ऐसे भी हैं जो फरवरी के प्रथम सप्ताह में भी परीक्षा कराना चाहते हैं। अब इस पर सहमति कब बनेगी यह देखने वाली बात है। फिलहाल सरकार के द्वारा इस पर विचार विमर्श किया जा रहा है। अगली खबर है कि भर्तियों पर रोक से दिसंबर में सुस्त रहा सेवा क्षेत्र। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है।
आपको बता दें 2020 में उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने किसी नई भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं किया। किसी भी बोर्ड या आयोग के माध्यम से नई भर्ती का विज्ञापन नहीं जारी किया गया। जारी किया गया तो बहुत कम जारी किया गया। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, लोक सेवा आयोग ही कार्यरत रहा, बाकी आयोग ठप रहे, बाकी बोर्ड ठप रहे। शिक्षक भर्ती कब से आ रही है? जूनियर स्कूलों में अभी तक नहीं आई। असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती कब तक आ रही है? अभी तक नहीं आई। टीजीटी पीजीटी का विज्ञापन जारी हुआ, वह भी फंसा हुआ है, संशोधित विज्ञापन अभी तक नहीं आ पाया। तो का, काफ़ी विसंगतियों का सामना उत्तर प्रदेश में प्रतियोगी छात्रों को करना पड़ रहा है। इस पर विचार विमर्श सरकार के द्वारा नहीं किया गया तो इसका नतीजा 2022 में बहुत बुरा हो सकता है। अगली खबर है कि मंत्रालयों में अब विज्ञानियों की सीधी भर्ती का प्रस्ताव। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। अगर आप विज्ञानियों की श्रेणी में आना चाहते हैं, अगर आप वैज्ञानिक बनना चाहते हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका आने वाला है। आज सीधी भर्ती का प्रस्ताव भेजा गया है, जल्द ही इन पदों पर भर्ती की जाएगी। अगली खबर कि प्रदेश में 3500 क्लर्क व सुपरवाइजर भर्ती होंगे। मैं समझ रहा हूं कि समाचार पत्रों में भर्तियां खूब आ रही हैं, जमकर भर्ती आ रही है, लेकिन पटल पर दिखाई नहीं दे रही है। यहाँ पर बताया गया कि आंगनबाड़ी की व्यवस्था सुनिश्चित करा करने के लिए जल्द ही 3000 से ज़्यादा सुपरवाइजरों व क्लर्कों की भर्ती होगी। एकीकृत बाल विकास सेवा इसका अधियाचन अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजने जा रहा है। तो यह भर्ती उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से होगी, लेकिन भर्ती तभी होगी जब जब पेट नहीं होगा। पेट का आयोजन कराने पर तुला हुआ है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। अगर पेट का आयोजन होता है तो एक भी भर्ती पूरी नहीं होगी। अगर पूरी होगी तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग और सरकार बता दे कि कैसे हम भर्ती को पूरा करेंगे, कोई भर्ती फंसे नहीं, फंसेगी नहीं, क्योंकि 2022 का चुनाव है और उसी के मद्देनज़र सरकार के निर्देश पर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा कार्य किया जा रहा है। तो जो 3000 क्लर्क व सुपरवाइजरों की भर्ती की बात की जा रही है समाचार पत्रों में, या तभी पूरी होगी, इसका विज्ञापन तभी समय से आएगा जब पेट नहीं होगा। अगर पेट नहीं होगा, अगर पचास हज़ार भर्ती है तो कम से कम तीस हज़ार पूरी होगी। मैं एक मोटा आंकड़ा बता रहा हूँ। अगर पेट होगा तो पचास हज़ार भर्ती है, मात्र तीन हज़ार पूरी होगी। तो आप इसको नोट कर लीजिए, अभी तक पुरानी भर्ती ही नहीं पूरी हुई है। अगली खबर दरोगा भर्ती को लेकर। बिहार दरोगा भर्ती के इंतजार में प्रतियोगी छात्र बैठे हुए हैं कि नई दरोगा भर्ती कब आएगी, और इधर जो दरोगा भर्ती की परीक्षा हो चुकी है उसके रिजल्ट के इंतजार में बैठे हुए हैं। तो रिजल्ट कब आएगा, इसके संबंध में जो जानकारी मिली है कि रिजल्ट तीसरे सप्ताह में जारी किया जाएगा, जनवरी 2021 के तीसरे सप्ताह में। तो आप लोग तीसरे सप्ताह का इंतजार करें, अधिकतम जनवरी के अंतिम सप्ताह तक किसी भी हाल में आ जाएगा, लेकिन तीसरे सप्ताह में निन्यानवे प्रतिशत आशा है कि परिणाम घोषित कर दिया जाएगा।
अगली खबर है कि बाल विकास विभाग में दो हज़ार नौ सौ इक्यासी पदों पर होगी भर्ती, जो कि मेरे द्वारा अभी आपको बताया गया है। यहाँ पर देखिए एक जानकारी और दी गई है कि 2006 से भर्ती नहीं हुई है अभी तक। इधर बीच में उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भंग कर दिया गया था, पुनः गठन किया गया है सपा शासनकाल में, तो भर्ती प्रक्रिया दोबारा शुरू हुई है। और समूह गा की जितनी भर्तियां होती हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से होती हैं। यहाँ पर लिखा हुआ कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजा जाएगा अधियाचन, कनिष्ठ सहायक व सुपरवाइजर के पदों पर होगी भर्ती। तो भर्ती यह तभी होगी जब पेट लागू नहीं होगा, जैसा कि मेरे द्वारा आपसे बार बार कहा जा रहा है। तो आप लोग जो है अपनी तैयारी बनाए रखें, फिलहाल पेट नहीं होना चाहिए, इसके लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा। अगली खबर है कि हाईकोर्ट का सिविल सेवा परीक्षा पर रोक से इनकार। यहाँ पर लिखा हुआ है कि उच्च न्यायालय ने 8 जनवरी से शुरू होने वाली भारतीय सिविल सेवा की मेन परीक्षा पर एक बार फिर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। अदालत ने दिव्यांगों के लिए कम सीटें आरक्षित करने के मुद्दे पर दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि यदि याचिका स्वीकार कर ली जाती है तो दिव्यांगों को उसी के अनुसार राहत प्रदान की जाएगी। फिलहाल मामले में अंतरिम आदेश देने से इनकार कर दिया है, तो परीक्षा पर रोक नहीं लगेगी, या स्पष्ट हो गया है। अगली खबर है शिक्षक भर्ती को लेकर। शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों ने भीख मांग कर जताया विरोध। उत्तर प्रदेश में आज ऐसी स्थिति है कि अभ्यर्थियों को भीख मांगना पड़ रहा है अपने हक के लिए। चाहे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की बात करें या उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की बात करें या उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की बात करें या उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की बात करें या देश के किसी भी बोर्ड या आयोग की बात करें, ज़्यादातर बोर्ड आयोग अभ्यर्थियों को काफ़ी परेशान करते हैं, प्रतियोगी छात्रों को काफ़ी परेशान करते हैं। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ऐसी स्थिति है कि पुरानी भर्ती पूरी नहीं कर पा रहा है और पेट के चक्कर में पुनः भर्ती को फंसाने का प्रयास किया जा रहा है। शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों ने भीख मांगकर जताया विरोध। आपको बता दें कि परिषदीय विद्यालयों के उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया से वंचित रहने वाले अभ्यर्थियों ने बुधवार शाम निशातगंज स्थित S C E R T gate के सामने भीख मांगकर विरोध जताया। अभ्यर्थियों ने बताया कि आवेदन के दौरान हुई त्रुटियों में सुधार करने का अवसर देने और नियुक्ति पत्र जारी करने की मांग को लेकर सात दिसंबर से प्रदर्शन कर रहे हैं। आपको बता दें सात दिसंबर और आज कितना तारीख है, सात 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 चौदह चौदह पंद्रह दिन हो गया इन लोगों को प्रदर्शन करते हुए, लेकिन सरकार टस से मस नहीं हो रही है। केवल पूर्णांक में गलती, किसी का दो सौ चौरासी हो गया है दो सौ अट्ठासी की जगह पर, किसी का रोल नंबर गलत हो गया है, किसी का डेट ऑफ बर्थ गलत हो गया, तो इनकी गलती नहीं है, यह त्रुटि हो सकती है और इसके सुधार का मौका मिलना चाहिए। मैं आपसे ये बताना चाहता हूं कि नई शिक्षक भर्ती में भी विलंब किया जा रहा है 2022 के चुनाव के मद्देनजर। पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा जल्दी एक वीडियो के माध्यम से। तो इस तरह का जो काम है सरकार का कि भीख मांग कर जताया विरोध, थाली बजाकर जताया विरोध, ऐसा अभ्यर्थी क्यों कर रहे हैं? क्योंकि सरकार के कारण कर रहे हैं। सरकार को इस पर विचार विमर्श करना चाहिए, नहीं तो मामला और आगे तूल पकड़ सकता है। और 12 जनवरी 2021 को महाप्रदर्शन होने वाला है प्रयागराज में, उसमें आप लोग हिस्सा लें, जिससे भर्ती प्रक्रिया जल्द से जल्द पूरी हो, नई भर्ती का विज्ञापन जल्द से जल्द जारी हो। उत्तर प्रदेश के सभी आयोग बोर्ड के जितने भी प्रतियोगी छात्र हैं प्रयागराज 12 जनवरी 2021 को जरूर पहुंचे। अगली खबर है कि 735 पदों का परिणाम घोषित। मेरे द्वारा आपको बताया गया था कि सोमवार को परिणाम जारी हो जाएगा, लेकिन किसी कारण से परिणाम जारी नहीं हो पाया था, तो बुधवार को परिणाम जारी कर दिया गया। यहाँ पर लिखा हुआ है कि एसीएफ आरएफओ के लिए आवेदन 15 जनवरी तक। तो आप सभी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सहायक वन रक्षक एवं क्षेत्रीय वन अधिकारी सेवा परीक्षा 2020 की प्रारंभिक परीक्षा में सफल अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन 15 जनवरी 2021 तक आवेदन कर सकते हैं। अगली खबर है कि ग्राम पंचायतों में 2015 के आधार पर मिलेगा आरक्षण। जो त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव होने वाला है उसी के संबंध में जानकारी दी गई है। यहाँ पर साफ साफ बताया गया है कि ग्राम पंचायतों में 2015 के आधार पर मिलेगा आरक्षण। अगर आप प्रधानी लड़ना चाहते हैं तो आप इस आरक्षण नियम को जरूर पढ़ें। आगे कोई जानकारी मिलेगी इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमसे जुड़े रहें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।